हाई फ्रेंज अज मैं आप लोग को बताने वाले हैं तैंड हाउ टो कंसंट्रेट और यूर स्टुडी अब जैसे कि हम सब जानते हैं कि हर कोई अपने एक्जाम में टॉप करना चाहता है हर कोई अच्छे मांक्स लाना चाहता है बट सब के साथ यही में प्रॉब्लम है कि व सब्सक्राइब कर दो कि अच्छे में प्रॉब्लम होती है सब्सक्राइब करना चाहता है इस वज़े से माइन एक रिदम मिंटें कर लाता है जिससे हम चीज़े अच्छे से समझ पाते हैं डिप्रेशन और एंग्जाइटी भी म्यूजिक से रिद्यूस होती है सो गाइज दो लिसन सम्म्यूजिक बिफोर स्टाइब हम सब जानते हैं कि फोन हाथ में आते हैं हम म्यूजिक के चाटनी करना पसंद करते हैं जिससे अराम से एक या दो घंटा वेस्ट हो जाता है अर अगर सेलफोन यूजिक करना ही है तो यूजिक बहुत स्टूरिंट्स की यह गलत आदत होती है कि जब एक्जाइम्स पास आ जाते हैं तब पढ़ना स्टार्ट करते हैं अगर हम रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं तो जाधा एफेक्टिव प्रूव होता है क्योंकि उससे त्यारी अच्छे रहती है और अटेंशन नहीं होती आपको जो पढ़ाई करनी है कैसे करनी है उसको पूरा प्लान बना ले और प्लानिंग का एक तरीका होना चाहिए अपनी चीजों को लीस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट में क्याटिगराइज करना सेखें स्टाडी प्लान करने का ये मतलब नहीं है कि आप पूरा दिन बैठके एक ही टॉपिक को पढ़ते रहें कोई भी एक पर्टिकुलर टॉपिक लीजिए उसे कुछ घंटे तक अच्छे से पढ़े प्लानिंग से आप में एक कॉन्फिदेंस डेवलाप होगा और सबसे इंपॉर्टेंट बात फ्रेंज्स और फ्रेंज्स जहां हम पढ़ते हैं वो रूम हमेशा वेल ओर्गनाइस रहना चाहिए ताकि आपको बारबर वहां से उठके ना जाना पड़े जिससे हमारी कांसेंट्रेशन डिक्रीज होती है